तैगर थरी के सेट से एक बीडियो हो रहा है । वाइरेल सल्मान खान न्यू लुक में आ रहे हैं। निजर फांस दिखे एकसाइटenden जो आ ताइगर थरी को लेकर फांस की वीच एकसाइटमेंट बना हुआ है और हाल ही में ताइगर थरीके से एक वीडियो सामने आया है द इसके अंदर सल्मान खान नजर आ रही है इसके साथ सल्मान खान के कुछ न्यू लुक्स भी दिखाए दिये वाल हम आपको बता दे कि सल्मान खान एक बहुत महंगी आक्शन फिल्म बनने वाली है जो हां कहा जा रहा है कि इसका बजट 300 से 500 करोड रुपे है हम आपको बता दे कि मुवी दिवाली पर रिलीज हो सकती है ऐसा सल्मान खान ने अपने एक इंटर्व्यू में कहा था हाल ही में सेट से कुछ वीडियो सामने आ रही हैं और इन वीडियो को देकर फान और रेड़ी एकसाइट हो चुके हैं हम आपको बता दे कि वीडियो टाइगर च्री के सेट से हैं इसी के साथ सल्मान का एक लुप भी सामने आया है हम आपको बता दे कि इस मुवी के अंदर नज़र आने वाले हैं इमरान हाश्मी नेगटिव लीड मी सल्मान खान आज़र हीरो और पुर्म की हिरोईन है कट्रीना क्यास तो उनकी शूटिंग खटम हो चुकी है और एडिटिंग और VFX का काम बाकी है जिहां वेल सेल्ट से जो वीडियो रिलीज हुई है उसमें हम देख सकते हैं कि सेट काफी बड़ा है धमाकेदार है और सल्मान खान का न्यू लुक भी जनता बहित पसंद कर रही है स्टूर्टर मीडिया पर इसके काफी चर्चे भी हो रही है वाल आप कितनी इससारे हैं हमें कॉमेंट्स करकर जरूर बताइएगा और बॉलवर्ट से जुड़ी हुई इसी तरही किते सारी खबरों के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले